Hi twelfthies, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं तबिता और गाइस आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं अपनी इकोनॉमी की हालत को। जब हमें Independence मिलने वाली थी तो हमें किस हालात में हमारी इकोनॉमी दी गई थी। हमने बहुत सारी चीज़ें पढ़ी गाइस कि हमारी इकोनॉमी के हालात बहुत ख़राब थे, हमसे यहाँ से सब कुछ लूट कर वो लोग ले जा चुके थे। बट इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें गाइस जो हमें पढ़नी है, जिसमें आज हम क्या पढ़ने वाले हैं, state of Indian economy. Indian economy के स्टेट क्या थी, मतलब क्या हालात थे उसके on the eve of independence. ठीक है, तो सबसे पहली जो चीज़ है guys that is colonial economy. Colonial किसे कहते हैं गाइस? कॉलोनियल का मतलब होता है जहाँ पे एक राजा होता है और उसकी प्रजा होती है। तो हमारी इकोनॉमी भी कॉलोनियल इकोनॉमी बन चुकी थी। क्यों? क्योंकि ब्रिटिशर्स एक राजा की तरह हम पे राज कर रहे थे और अराउंड 200 साल उन्होंने हम पे राज किया है, ऐसे ही नहीं चले गए। 200 साल बहुत ज़्यादा होते हैं गाइस, नियरली अबाउट 200 साल, वैसे 190 साल बनता है, बट 200 साल उन्होंने हम पर राज किया और उसके बाद वो गए हैं हमें लूट कर सब कुछ हमारे यहाँ से लेकर। तो एक तरीके से हमारी इकॉनमी कौन सी इकॉनमी बन चुकी थी? कॉलोनियल इकॉनमी, जिसके अंडर हम लोग एक तरीके से प्रजा की तरह हमने काम किया था, उनका कहना माना था, जी हजूरी करी थी, राइट। सेकेंड हमारी इकॉनमी क्या थी? Semi feudal economy guys. Feudal किसे कहते हैं गाइस? फ्यूडल होता है जहाँ पे लैंडलॉर्ड और टेनेंट सिस्टम आ जाता है। तो हमारा एग्रीकल्चर सेक्टर आपको पता है, ज़मींदारी सिस्टम ये लेके आए, जहाँ पे ज़मींदार और एक्चुअल फार्मर्स जो थे वो क्या करते थे, एक्चुअल फार्मर्स खेती करते थे और ज़मींदार उनसे टैक्स वसूला करते थे। अगर वो टैक्स नहीं देते थे तो उन्हें पूरी उम्र भर के लिए उनसे फ्री में काम कराया जाता था। तो ये ज़मींदारी सिस्टम इन लोगों ने इन्वॉल्व कर दिया था, जिसे हम फ्यूडल सिस्टम कहते हैं गाइस। इसके साथ साथ हमारी इकोनॉमी कैपिटलिस्ट में बन चुकी थी। कैपिटलिस्ट मतलब क्या? क्योंकि इंडस्ट्रियल सेक्टर अब आ चुका था, जो भी पूंजीवादी जिसे हम कहते हैं, इंडस्ट्रियल सेक्टर के जो लोग थे वो पूंजीवादी, पैसे वाले कहलाने लगे और बाकी सारे लोग गरीब। आपको अगर कभी आपने अपने बड़ों से कहते सुना हो कि पहले सिर्फ दो ही तरीके की कैटेगरी के लोग होते थे, एक अमीर तो दूसरा गरीब। आज के टाइम में middle class, upper middle class, lower middle class आ गए हैं, लेकिन पहले सिर्फ अमीर और या गरीब होते थे। तो इन्होंने कैपिटलिस्ट सिस्टम लेके आए थे, वही चीज़ें बनती थी जो पूंजीवादी चाहते थे, वही चीज़ें बिकती थी जो पूंजीवादी चाहते थे, यानी कि इंडस्ट्री जो चाहती थी। तो इन दोनों को मिला के गाइस हमारी इकॉनमी क्या बनी थी? सेमी फ्यूडल इकॉनमी, राइट। इसके बाद थर्ड है गाइस स्टेगनेंट। स्टेगनेंट का हम सबको मतलब पता है, जो रुका हुआ है, स्थिर है, बहुत धीमी गति से बढ़ रहा है, growing at a very low rate, बढ़ तो रहा है बट बहुत धीमी गति से। हमारी इकॉनमी भी गाइस एक तरीके से रुकी हुई स्थिर थी, जो अगर बढ़ भी रही थी तो बहुत ही कम कदमों से बढ़ रही थी, क्योंकि हमें ज़्यादातर एक्सप्लॉइट किया जा रहा था, हमारे एग्रीकल्चर सेक्टर को एक्सप्लॉइट किया जा रहा था, ठीक है। उसके बाद गाइस फोर्थ है बैकवर्ड इकॉनमी। बैकवर्ड का क्या मतलब होता है? पिछड़ा हुआ, राइट right? आज भी है क्या हम लोग? आज हम लोग बहुत बेटर हो चुके हैं गाइज। उस समय पर हमारी इकॉनमी बैकवर्ड क्यों कहलाती थी? क्योंकि एक तो प्रोडक्टिविटी लेवल लो था, पर कैपिटा इनकम लो थी, टेक्नोलॉजी नहीं थी, ऊपर से हमारे फार्मर्स को इतना एक्सप्लॉइट किया जाता था, मतलब बहुत सारी कमियां हमारे देश में थी जो ऑफ कोर्स यही लोग लेके आए थे, अंग्रेज लोग, राइट। तो इसलिए हमारी इकॉनमी को क्या कहा जाने लगा? बैकवर्ड इकॉनमी, जो पिछड़ी हुई थी, जहाँ पे बहुत सारी चीज़ों की कमी थी, अभी इम्प्रूवमेंट करनी थी, राइट। इसके बाद गाइस हमें डिप्लेटेड इकॉनमी भी कहा जाता था। डिप्लेटेड अगर आपने Accounts में इलेवेंथ में पढ़ा हो तो डेप्रिसिएशन पढ़ा है ना, जब हम किसी को यूज़ करते हैं, किसी चीज़ को, फिजिकल चीज़ को यूज़ करते हैं, मशीन को, तो वो उसकी वैल्यू डाउन हो जाती है, राइट। हमारी इकॉनमी भी डिप्लेटेड इकॉनमी बन चुकी थी, यानी कि an economy where no arrangement has been made to replace the physical asset. अब ये लोग क्या करते थे, हुआ क्या था मैं आपको बताती हूँ। सेकेंड वर्ल्ड वॉर हुआ, ठीक है, यहाँ से ना ये लोग हमारे यहाँ से मशीन्स हर एक चीज़ यूज़ करते थे और इतना ज़्यादा यूज़ करते थे उसकी कैपेसिटी से ज़्यादा। अब वो चीज़ें हो जाती थी ख़राब और उसे यूज़ करने में लगे पड़े लगे पड़े। तो और क्यों? क्योंकि इनको सेकेंड वर्ल्ड वॉर लड़ने के लिए यहाँ से सामान चाहिए था। तो समझ रहे हो, इन्होंने अपनी लड़ाइयाँ जो ये बाहर लड़ते थे उसकी भरपाई भी हमारे यहाँ से करते थे, यानी कि सारा सामान हमारे यहाँ से भर कर जाता था, जिसकी वजह से हमारी इकॉनमी एक डिप्लेटेड इकॉनमी बन चुकी थी, क्योंकि हमारे जो फिजिकल एसेट्स थे, मशीन थी, वो एक्सेसिव यूज़ हो चुके थे उनका। इसके बाद आता है गाइस एम्प्यूटेटेड। एम्प्यूटेटेड का मतलब होता है अलग करना। और आपको, आपने हमेशा बड़े लोगों से सुना होगा कि अंग्रेजों ने एक नीति अपनाई थी, एक पॉलिसी अपनाई थी, डिवाइड एंड रूल, यानी कि बांट दो, ठीक है, यानी कि लड़ाई झगड़े कराओ और शासन करो। डिवाइड एंड रूल की, आ, मुसलमान हिंदू की लड़ाई कराओ, कास्ट के बेसिस पे, रिलीजन के बेसिस पर, कलर के बेसिस पर। तो ये चीज़ें वहीं से शुरुआत हुई और हमारी इकॉनमी को इन्होंने एम्प्यूटेटेड इकॉनमी बना दिया, अलग कर दिया था दो भागों में। और इसका नतीजा आप सबको पता है कि पाकिस्तान और इंडिया अलग हुआ कुछ टाइम बाद ही, है ना। तो हमारी इकॉनमी को क्या बनाया गया? एम्प्यूटेटेड इकॉनमी। तो ये हमारी इकॉनमी की हालात थे, इकॉनमी के हालात थे गाइस उस समय जब हमें Independence मिलने वाली थी। क्या हम एक कॉलोनियल इकॉनमी में बन चुके थे? सेमी फ्यूडल इकॉनमी थी, स्टेगनेंट रुकी हुई थी, बैकवर्ड थी, इसके अलावा डिप्लेटेड थी और एम्प्यूटेटेड थी। सो गाइस आई होप आप लोगों को ये चीज़ें समझ आई होंगी। और इसके अलावा अगर कोई भी क्वेरी है आप इंस्टाग्राम पर मुझे मैसेज कर देना, tabita massey मेरी आईडी है। और अगर ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक करे बिना बिल्कुल नहीं जाना गाइज, और सब्सक्राइब करना है एंड बेल आइकन को प्रेस करना है guys for more new videos. Thank you.